हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब अपने अपने घरों में स्वस्थ होंगे। देखिए, आज हम ये क्रिसमस बेल लेके आए हैं। बहुत सुंदर है, बहुत प्यारी है। दो कलर में मैंने बनाई है ये, और इसमें देखिए मैंने ये घुंघरू भी लगाए हैं अंदर, और ये बजते भी हैं। और आप इसको डेकोरेट भी कर सकते हैं अपने घर में। और देखिए कितनी प्यारी सी लग रही है ये। तो आज हम इनको बनाएँगे, कैसे बनाते हैं। और इसमें आप बची हुई ऊन से बना सकती हैं। इसमें बहुत थोड़ी ऊन लगी है और मात्र पाँच या दस मिनट में ये बन के रेडी हो जाती है। ज़्यादा टाइम भी नहीं, बस इसके लिए हमें जो भी घुंघरू या घंटी चाहिए आपको लगानी है वो चाहिए, और बस थोड़ी सी ऊन चाहिए। हम इसको आज बनाएंगे। देखिए बहुत प्यारी है ये। और मेरा वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना और अपने सभी दोस्तों में, फ्रेंड्स में शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। इस इसे बनाने के लिए मैंने रेड कलर का ऊन लिया है और नौ नंबर की मैंने सिलाइयाँ ली हैं। तो हम इसके लिए फंदे डालेंगे। फंदे डालें, जब डालेंगे तो हम थोड़ा सा धागा एक्स्ट्रा छोड़ेंगे फंदे डालने वाली साइड पे, बाद जिससे हम बाद में सिलाई कर सकें। तो हम यहाँ पर सिंपल फंदे डालेंगे। और देखिए मैंने इतना सा धागा छोड़ रखा है इधर को। बीस फंदे डालूंगी मैं यहाँ पर। बीस फंदे डालने के बाद हम उल्टी उल्टी चार सिलाइयाँ करेंगे। दोनों तरफ से उल्टा बुनते हुए हमें चार सिलाइयाँ कंप्लीट करनी है। हमारी पहली सिलाई कंप्लीट होने वाली है। पहली सिलाई कर ली मैंने। इधर से भी हम उल्टी करेंगे और दो सिलाइयाँ उल्टी उल्टी हम और बुनेंगे। देखिए इसी तरीके से हम चार सिलाइयाँ कर लेंगे। देखिए हमने बना लिया है इसका बॉर्डर। ये इधर से दो लाइनें आई हैं और ये उल्टी तरफ से है। तो अब हम उल्टा उल्टा नहीं बुनेंगे, अब हम यहाँ पर सीधी सिलाई करेंगे। सीधी तरफ से सीधा बुनेंगे और उल्टी तरफ से हम उल्टा बुनेंगे।
ये हमने सीधी करी है सीधी तरफ़ से, और अब हम ये उल्टी साइड आ गए हैं तो इधर से हम उल्टी करेंगे क्योंकि हमें सीधी तरफ़ से सारा सीधा पैटर्न चाहिए। दो सिलाइयाँ हो गई हैं। अब हम इधर सीधी साइड आ गए हैं तो सीधी साइड हम सीधा बुनेंगे। इसी प्रकार बुनते हुए हमें यहाँ पर आठ सिलाइयाँ कर लेनी है, जो दो हम कर चुके हैं, तीसरी सिलाई हम कर रहे हैं, और पांच सिलाइयाँ हमें इसी तरीके से और करनी है। आठ सिलाइयाँ कर ली हैं मैंने यहाँ पर। ये आठ सिलाइयाँ करने के बाद उल्टी साइड आ गए हम। तो यहाँ पर देखिए एक फंदा बुनेंगे और आगे दो फंदों को फिर हम दो का एक करेंगे, दो का एक करेंगे, फिर एक फंदा बुनेंगे, फिर दो फंदों का दो का एक करेंगे, फिर एक फंदा बुनेंगे, फिर दो का एक करेंगे। इसी तरीके से हम इन फंदों को सभी को बुनेंगे। एक बार एक फंदा बुनेंगे और एक बार हम दो का एक करेंगे। देखिए इधर से भी हमें यही करना है। दो का एक किया, एक फंदा बुना, फिर हमने दो का एक किया, एक फंदा बुना, फिर दो का एक, एक फंदा बुना, फिर दो का एक, एक फंदा बुना और फिर दो का एक। अब थर्ड रो आ गई इसी तरीके से। एक फंदा ऐसे बुन लेंगे, फिर दो का एक, फिर एक फंदा बुनेंगे, फिर दो का एक, फिर एक फंदा बुनेंगे, फिर दो का एक। अब हमें यहाँ पर छः फंदे मिले हैं, देखिए। तो अब हम इन छः फंदों को आप चाहें तो और कम कर लें इनको, या फिर इनको ऐसे ही रहने दें। तो अब हम, अब हमें सुई की ज़रूरत पड़ेगी, तो हम सुई ले लेते हैं। इस धागे को जो हमारा ये जिससे हम बुन रहे थे ये, तो इसको हम थोड़ा सा लंबा काटेंगे, ज़्यादा नहीं, बारह तेरह इंच लंबा काटेंगे इसको।
इसको यहाँ पर सुई में लेंगे। सुई डालने के बाद इन, ये जो फंदे हैं सिलाई में तो इन फंदों को हम इस सुई के धागे में ले लेंगे। देखिए, ध्यान से करें, कोई फंदा छूटे ना। ये हमने ले लिया और एक बार इसमें को दोबारा धागा निकाल दें, जिससे ये अच्छे से कस जाए। देखिए, उल्टा करके हम यहाँ पे एक हल्की सी नोट लगा देंगे। अभी पक्का करके हम इसको बाद में सिलेंगे। ये हमने नोट लगा दी, ये अब फंदे ढीले नहीं पड़ेंगे। इस धागे को निकाल देते हैं सुई में से। अब जो ये नीचे वाला धागा था, इसको सिलाई सुई में लेंगे। सुई में लेने के बाद हम यहाँ नीचे से इसको सिलेंगे। आप चाहें तो उल्टी तरफ से सिल लें, जैसे भी आपको अच्छा लगे वैसे आप इसको सिल लें। मैं यहाँ पर इसको पक्का कर लूँगी पहले धागे को। देखिए, यहाँ से उठाएंगे हम, फिर यहाँ से उठाएंगे। इससे क्या होगा कि इसका जोड़ जो है वो हमें दिखाई नहीं देगा और बिल्कुल मेल खाती हुई सिलाई आएगी। जो हमने फंदा बिना बुना लिया था उसकी जाली में से हम इसको लेंगे इस तरीके से। देखिए, ये हमने सिल लिया। यहाँ पे इसको पक्का कर लेंगे।
पक्का करने के बाद ये देखिए हमारा सिल गया है ये। पक्का करने के बाद हम इस धागे को अंदर की साइड निकालेंगे। यहाँ पर अंदर की साइड निकाल लिया। अब अब हम इसमें आपके पास जो भी घुंघरू उपलब्ध हो या घंटी उपलब्ध हो, आप उसको इसमें धागे में डाल लें। तो मेरी सुई मोटी है तो मैं ऐसे ही डालूँगी इसको, धागे को इसी तरीके से मैं डालूँगी इसमें। मैंने धागे में ये घुंघरू डाल लिए हैं और धागे को वापस सुई में डालूँगी मैं। और इस धागे को यहाँ से ही, जहाँ से हमने ये बाहर निकाला था, अंदर की साइड से ले जाते हुए इसको ऊपर की साइड निकालेंगे यहाँ पर। और हम इसको इतना रहने देंगे, अगर आप चाहते हैं कि ये दिखाई दे तो आप इसको नीचे इस तरीके से छोड़ दें और थोड़ा ऊपर कर दें, जितना भी आपको उचित लगे इस तरीके से आप इसको रहने दें। और यहाँ पर यहाँ एक नोट पक्की कर दें जिससे ये लूज ना हो और ऊपर या नीचे खिसके ना। देखिए अब इन दोनों धागों को यहाँ पर पक्का कर दें। और हमारी बेल बनके रेडी। देखिए ये बचती भी है। और यहाँ पर जितना एक्स्ट्रा धागा है हमारा उसको हम यहाँ से कट कर देंगे। ये बहुत प्यारी है, बहुत सुंदर है और इसमें घुंघरू भी बज रहे हैं। ये आप बनाएं और अपने सभी साथियों में, फ्रेंड्स में इसको शेयर करें। Thank you.